Hello everyone, welcome to Genique education. हो सकता है पहली बार में नहीं सुनाई सुनाई दिया होगा क्योंकि माइक ऑफ था, अब शायद ऑन हो गया होगा माइक और आप लोगों को वॉइस प्रॉपर वे में सुनाई दे रहा है कि नहीं बता दीजिए एक बार। Good morning Divesh Nath, good morning Shilpa. देखिए आप लोग सेशन में आ जाते हैं फिर भी मतलब पता तो चले एटलीस्ट, जो सामने में यहाँ पे बंदा खड़ा है उसको तो पता चले जो आप लोग सेशन में आ गए हैं। कोई रिप्लाई नहीं, कुछ नहीं, मतलब कुछ लिखते ही नहीं है जो सेशन में है या सेशन में नहीं है। सब कुछ क्लियर है बता दीजिए, फिर सेशन स्टार्ट कर रहे हैं। All okay sir, good morning Anku. अब ये बताइए, कल हम आपको एक होमवर्क दिए हुए थे, आप लोगों ने ट्राई किया, किसी को कोई डाउट है? Divesh Nath, good morning Divesh. कल जो एक होमवर्क दिए हुए थे आपको, उसको आपने ट्राई किया, उसमें कोई डाउट या आगे बढ़ा जाए ये बताइए, क्योंकि जितना कराया जा रहा है ना उसको उसी टाइम आज का काम आज ही ख़त्म करना है, पेंडिंग नहीं रखना है, क्योंकि हम नहीं चाहते हैं जो और सब्जेक्ट के साथ साथ डिजिटल को आपको फिर से पढ़ना पड़े, फिर से नहीं पढ़ना है उसको, उसको अभी फिनिश करते जाना है। बस लास्ट में मैं बताऊंगा जब डिजिटल कंप्लीट हो जाएगा तो क्या-क्या आपको रिवीजन के टाइम में एंगेज करना है, कहाँ-कहाँ से चीज़ों को पकड़ के रिवीजन करना है जिससे कि पूरा चीज़ कंप्लीट हो जाए। तो इसलिए जितना बताया जा रहा है उतना एट ए टाइम क्लियर कीजिए, आज का काम आज फिनिश, पेंडिंग वर्क नहीं करना है। अगर इसको पेंडिंग में रखेगा तो फिर कोर सब्जेक्ट आने वाला है। अब समझते हैं कोर सब्जेक्ट को समझना, उस पर जितना प्रैक्टिस करेंगे, ये सारी चीज़ें कितना डिफिकल्ट होने वाला है। और डिजिटल है लॉजिकल और स्कोरिंग भी है, तो जैसे बताया जाएगा आपको जिस जिस पोर्शन में फोकस करने के लिए उस पर डेफिनेटली फोकस कीजिएगा, इजी वे में सारा कुछ हैंडल होने वाला है। विनय कुमार गुड मॉर्निंग। तो कल का जो डॉट था वो आप लोग किए कि नहीं ये बताइए, क्या था कल का क्वेश्चन? कल का जो क्वेश्चन दिया था मैंने, क्या दिया था क्वेश्चन, जल्दी बताओ। कल जो क्वेश्चन दिया था क्या दिया था मैंने? F A B C equal to शायद A bar plus B C bar था, यही था ना, यही फंक्शन था ना, चेक करना एक बार, यही फंक्शन था ना, F A B C equal to A bar plus B C bar. इसको किस में कन्वर्ट करना था? इसको कन्वर्ट करना था आपको canonical, canonical SOP form और कैनोनिकल पीओएस फॉर्म, यही तो था ना, सेम फंक्शन था, एक बार कंफर्म कीजिएगा, यही फंक्शन लिखे थे या फंक्शन डिफरेंट था, जल्दी बता दीजिए। और इसमें से आप लोग कौन से स्टूडेंट कौन से ब्रांच से हैं ये बताइएगा, कौन कौन से ब्रांच से हैं student? Electrical, electronics, I N, C S, सारे के लिए हेल्पफुल है, क्योंकि DIGITAL ELECTRONICS हर जगह पढ़ने को मिलेगा आपको। ईसी में है फिर भी पढ़ना पड़ेगा, डबल ई में है फिर भी पढ़ना पड़ेगा, I N में है फिर भी पढ़ना पड़ेगा, और सी एस में है तो पढ़ना ही पड़ेगा आपको।
सेम था ना। अब इसको कन्वर्ट करना था, किस किस ने किया था ट्राई? देखो ऐसे जो पेंडिंग छोड़ोगे तो फिर पता नहीं चलेगा, पता चला सर होमवर्क दिए हुए हैं और नोट्स में लिखा हुआ है होमवर्क कंप्लीट नहीं है, तो फिर मज़ा नहीं आएगा यार, तो फिर मज़ा नहीं आएगा। शिल्पा बनर्जी सेम ईसी से, ओके शिल्पा ईसी से हैं। और आप लोग दिवेश, अंकु, विनय, कौन सा ब्रांच है आपका? क्यों देखिए अगर इसी से है तो पढ़ना ही पड़ेगा आपको, कोई सा भी एग्जाम दीजिए, चाहे डी एफ सी एल दीजिए, एच ए एल दीजिए, एस पी सी एल दीजिए, स्कोरिंग होता है DIGITAL ELECTRONICS, तो इसीलिए आपको ढंग से पढ़ना है उसे, स्किप तो करके जा ही नहीं सकते हो आप। Double E Vinay Kumar Maurya double E, well done. Electrical Anku okay, Anshu भी डबल ई से okay, Divesh Nath double E okay, most of the student double E से हैं, तो डबल ई वाला सब अभी तो पढ़ना पड़ेगा आपको। किस पोर्शन पे कम फोकस करना है मैं बताऊंगा, क्योंकि आप में भी आता है, डेफिनेटली आप में भी आता है DIGITAL ELECTRONICS, क्योंकि आपको, लेकिन आप में कम आता है with respect to EC branch. इसमें अगर हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है तो इसमें सेवेंटी परसेंट पूछा जाता है, लेकिन पूछा आप में भी जाता है, तो इसीलिए हल्के में मत लेना। और ये सारी चीज़ें बहुत अच्छी तरह से पूछा जाएगा आपको। इलेक्ट्रिकल, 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 ओके। तो ये सब, ये इस क्वेश्चन को ट्राई कीजिए। इसमें क्या करना है, कैनोनिकल एसओपी फॉर्म में कन्वर्ट करना है। हम आपको बताए थे कैनोनिकल एसओपी फॉर्म में कन्वर्ट करना। सबसे पहले इसको कैनोनिकल फॉर्म में तो कन्वर्ट कीजिए, फिर एसओपी फॉर्म में भी कर लेंगे। तो कैनोनिकल में कैसे करते थे, यहाँ पे कितना वेरिएबल, ए बी सी तीन वेरिएबल है, लेकिन यहाँ पे देखिए एक ही वेरिएबल प्रेजेंट है। यहाँ पे देखिए बी सी बार, यहाँ पे भी गायब है एक, यहाँ पे दो गायब है। तो कैसे करते थे, मैं, मैं हिंट दे रहा हूँ, सोल्व नहीं करने जा रहा हूँ। ए बार, बाकी बी के बदले क्या लिखेगा, बी प्लस बी बार, क्योंकि ये वन हो जाता है। सी के बदले कितना लिखने का, सी प्लस सी बार वन हो जाता है, प्लस ए के बदले ए प्लस ए बार, और बाकी remaining term as it is. इसको सॉल्व कीजिएगा, इसको सॉल्व करने के बाद जो आंसर आएगा वो, जो भी आंसर आएगा that is your canonical SOP form. और कीजिए आप लोग कैनोनिकल एसओपी फॉर्म, और इसको फिर इस टर्म में लिख दीजिएगा सिग्मा एम करके जो भी टर्म आएगा, और इसमें जो मिसिंग होगा वो पाई एम करके आ जाएगा यहाँ पे, और ये हो जाएगा कैनो, ये हो गया canonical SOP form, POS form, okay. और यही दोनों ऑप्शन में प्रेजेंट था इस क्वेश्चन के ऑप्शन में, इसी फॉर्म में सिग्मा और पाई करके। सिग्मा एम का ऑप्शन वन टू थ्री जो भी लिटरल आएगा यहाँ पे, पाई एम में जो भी मीन टर्म आएगा उसको प्रेजेंट करके ऑप्शन में दिया गया था, और यही आपका आंसर होगा जो भी आएगा। ओके, मैं हिंट दिया हूँ केवल क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन बता चुका था। अब चलते हैं आगे। कल का हम पढ़ लिए थे कहाँ, टू क्रॉस टू के मैप तक पढ़ चुके थे, ऑलरेडी कवर कर लिए थे। अब चलते हैं थोड़ा आगे। अब क्या पढ़ना है, थ्री वेरिएबल के मैप लिखिएगा। नेक्स्ट टॉपिक, नेक्स्ट टॉपिक लिखिएगा क्या, थ्री वेरिएबल के मैप।
देखिए थ्री वेरिएबल के मैप में पता है आपको एन इक्वल टू कितना हो गया यहाँ पे, एन इक्वल टू थ्री, तो नंबर ऑफ सेल कितना हो जाएगा, total number of cell two to the power n, that is two power three equal to eight, ये सब पता है आपको। ओके, एक एग्जाम्पल लेते हैं, इसके थ्रू समझते हैं इसमें क्या क्या करेंगे चीज़। एक एग्जाम्पल लिखिए, एग्जाम्पल है F A B C equal to, F A B C equal to sigma M, sigma M zero two three four five six, zero two three four five six, इसको सॉल्व करना है। तो सिंपल सी बात है, तीन वेरिएबल है तो कितना, तीन वेरिएबल से कितना, एट सेल का के मैप बनेगा, तो एट सेल का के मैप बना दीजिए। कैसे बनाते हैं, हमेशा याद रखिएगा के मैप के क्वेश्चन में अगर L S B M S B mention हो तो अलर्ट हो जाइएगा, तो अलर्ट हो जाइएगा। अगर नहीं आपको याद रहेगा तो आप कॉपी में अपने लैंग्वेज में लिख सकते हैं। अगर M S B L S B mention हो के मैप के क्वेश्चन में तो अलर्ट होना है आपको, और जो दिया रहेगा ए इज द एमएसबी तो उसी को एमएसबी मानना है, सी इज द एलएसबी तो उसी को एलएसबी मानना है। ओके, अब देखिए यहाँ पे तो हम फ्री है, किसी को कुछ भी मान सकते हैं। ये क्यों बोल रहा हूँ अभी इस, इसमें बताऊंगा मैं, आपको समझ में आ जाएगा। अब देखिए कोई बोलेगा सर इधर ए मानते हैं, इधर बी सी मानते हैं, इधर ए मानते हैं, इधर बी सी मानते हैं, कोई दिक्कत नहीं, मान लो भाई, कोई दिक्कत नहीं। अब कोई बोलेगा सर नहीं, इधर हम ए बी, इधर सी मानेंगे, इधर हम ए बी मानेंगे, तो क्या उसको रोक लोगे? बिल्कुल नहीं, वो भी सही है, क्योंकि हम फ्री है कुछ भी करने के लिए। मेंशन नहीं ना है क्वेश्चन में, क्वेश्चन में मेंशन होता है A is the MSB, C is the LSB, तो कोई दिक्कत, तब उसी के फॉलो, उसी को, उसी के पाथ को फॉलो करते हुए चलते। लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ है नहीं, तो जनरली हम इसको ए मानते हैं और इसको बी सी मानते हैं, तो इसका नेमिंग क्या हो जाएगा, ए बार और ए। और हमेशा ये काम कीजिएगा, जब भी के में आप देखिए सबसे पहले इसी फॉर्म में नेमिंग करना है, जीरो वन के फॉर्म में मत जाइएगा, दोबारा काम करना पड़ जाएगा आपको। जब भी इस फॉर्म में दिया रहे के मैप, चाहे टू क्या बोलते हैं टू वेरिएबल का के मैप हो, चाहे थ्री वेरिएबल का के मैप हो, चाहे फोर वेरिएबल का के मैप हो, आपको सबसे पहले यही करना है, इसका नेमिंग करना है। ए बार ए किस फॉर्म में करते हैं, जनरली एसओपी फॉर्म में करते हैं। अभी ऊपर वाला का नंबरिंग कैसे करेंगे, B bar C bar, B bar C, B C और B C bar. Zero one zero one नहीं लिखना है आपको, लिखा भी होगा एग्जाम में जीरो वन जीरो वन अगर किसी के में आपको दे करके, तो आपको इसी फॉर्म में लिखना है, क्योंकि आपको जो आंसर निकालिएगा वो इसी फॉर्म में आंसर निकालना पड़ेगा आपको। तो इसलिए डायरेक्ट हम इसी फॉर्म में लिखेंगे और फर्दर आगे मूव करेंगे, टाइम नहीं बर्बाद करना है। अब देखिए यहाँ पे पता है जीरो होता है, ये वन होता है, ये टू होता है, ये थ्री, ये फोर, ये फाइव, ये सिक्स और ये सेवन। ये आपको याद हो जाएगा, अगर किसी को याद नहीं है तो वरी नहीं करना है। सर साउंड बहुत लो है, आज सर बहुत धीमा आ रहा है आवाज, ओके एक मिनट, अब सही है क्या? अब सही है क्या? चेक करना एक बार, अब चेक करना आवाज सही है कि नहीं, चेक करो एक बार, चेक करो एक बार। ठीक तो है यहाँ पे आवाज, तो वॉइस सही है यहाँ पे, हमारे पास तो सही। ओके अब चलें, बिना शिल्पा चलें अब, ओके चले ठीक है। अब देखो इसमें ये काम पहले कर लेना आपको, इसके बाद ये नेमिंग कर लेना है वन टू थ्री फोर, ये सब आसानी होगी आपको। अगर इस तरह का के मैप दिया रहे, इस तरह का के मैप दिया रहे, अगर इस तरह का नहीं रहे मीन टर्म zero two three four five six, तब इसकी भी जरूरत नहीं है, ये जो नंबरिंग किया है इसकी भी कोई जरूरत नहीं है। तो किसकी जरूरत है तो दिखाएंगे जब आपको इस फंक्शन के फॉर्मेट दिया रहेगा, जैसे क्या बोलते हैं A B plus B C, तो किस पे फोकस करना है ये भी मैं बताऊंगा जब क्वेश्चन लूंगा इस तरह का। तो ओके अभी देखिए इस फॉर्म में है इसीलिए इसको नेमिंग कर दिए। अब कहाँ कहाँ पे चलना है मुझे, कहाँ कहाँ वेरिएबल प्रेजेंट है, ये देखिए जीरो पे तो जीरो पे कर दो वन, टू पे तो टू पे कर दो वन, थ्री पे तो थ्री पे वन, फोर पे तो फोर पे वन, फाइव पे तो फाइव पे वन और सिक्स तो सिक्स पे वन। यहां तक कंप्लीट, यहां तक कंप्लीट। अब चलते हैं आगे। अब आगे चलेंगे तो क्या करते हैं, ग्रुपिंग करते हैं। और ग्रुपिंग में सबसे पहले मेरा टारगेट होता है मैक्सिमम नंबर ऑफ एलिमेंट को इंगेज करके ग्रुप फॉर्म करना। क्या बोल रहा हूं ध्यान से सुनना, मैक्सिमम नंबर ऑफ एलिमेंट को इंगेज करके ग्रुप फॉर्म करना। ओके अब देखो इसमें मैक्सिमम नंबर ऑफ एलिमेंट कितना इंगेज कर सकते हैं। देखो ये देखो यहां पे बनेगा क्या, यहां पे ग्रुपिंग बनेगा, दो का पेयर बनेगा, यहां पे देखो ये पेयर बनेगा और ये पेयर बनेगा, यही बनेगा। यहां पे देखो ये पेयर बनेगा और ये पेयर बनेगा। इसके अलावा भी कुछ बनेगा क्या, जल्दी बताओ, इसके अलावा भी कुछ बनेगा क्या, जल्दी से कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में बताओ इसके अलावा भी क्या बनेगा क्या। देखो यहां पे पेयर बन रहा है, यहां पे पेयर बन रहा है, फिर ये यहां पे पेयर बनेगा और ये यहां पे पेयर बनेगा। इसके अलावा किसी को कुछ दिख रहा है या नहीं, जल्दी बताओ। इसके अलावा किसी को कुछ दिख रहा है क्या, बताना। इसके अलावा और किसको क्या दिख रहा है, क्या हम बोल रहे हैं, मेरा टारगेट क्या है, मैक्सिमम नंबर ऑफ एलिमेंट को इंगेज करके ग्रुप फॉर्म करना। ओके और एक बात, और एक बात इसके अलावा भी दिख रहा है, क्या दिख रहा है ध्यान देना। जब भी यहां पे मींस जब भी कॉर्नर पे प्रेजेंट हो कोई भी एलिमेंट, तुम्हारा ध्यान पूरी तरह से फोकस होना चाहिए। जो ही कॉर्नर पे प्रेजेंट है इसके नीचे देखना और इसके अपोजिट देखना, इसके नीचे और इसके अपोजिट, नीचे भी प्रेजेंट है अपोजिट भी प्रेजेंट है, मींस ये इसके साथ भी पेयरिंग कर सकता है, सॉरी ग्रुपिंग कर सकता है तो यहां पे पेयर बनेगा, और इसके साथ भी ग्रुपिंग कर सकता है तो पेयर बनेगा। क्या अब सुनो, यहां भी प्रेजेंट है और यहां भी प्रेजेंट है, यहां भी प्रेजेंट है और यहां भी प्रेजेंट है, तो ये तो क्वाड भी बना देगा सर। कैसे? ये देखो, दिस और दिस, ये मिलके क्वाड नहीं बना देगा क्या? तो पेयर से ज्यादा प्रायोरिटी किसको देते हैं? क्वाड को तो देते हैं ना। पेयर से ज्यादा प्रायोरिटी किसको देते हैं? क्वाड, क्योंकि मेरा टारगेट होता है मैक्सिमम नंबर ऑफ एलिमेंट को इंगेज करके ग्रुप फॉर्म करना। अब देखो ये तो क्वाड बना दिए, बिल्कुल सही है। अब क्या बनेगा? अब क्वाड बन सकता है क्या कहीं पे? ऐसा दिख रहा है फिर से कहीं क्वाड बनेगा? नहीं सर, अब तो नहीं दिख रहा है, क्योंकि अब एक ये खाली है और ये ये खाली है, तो ये बना दो पेयर। ये देखो ये पेयर बना दो, और फिर यहां पे ये इसके साथ क्या बना दो, पेयर। अब क्या चेक करते हैं, ये तो हम बना दिए, क्वाड बना दिए, पेयर बना दिए, अब तो सब हो गया, जितना भी एलिमेंट था सब इंगेज हो गया है इसमें। ओके, अब देखो क्या करना है, अब तुम्हें चेक करना है जो इसमें से कौन सा वैलिड पेयर है, वैलिड क्वाड है या नहीं। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसीलिए मैं बता रहा हूं, क्योंकि स्टूडेंट यहां पे मिस कर जाता है और स्टूडेंट गलती करता है लेकिन उसको पता भी नहीं चलता है। इसलिए इस वैलिड पेयर, वैलिड क्वाड को जरूर चेक करना। तुम कैसे चेक करते हैं सर? तो एटलीस्ट जब भी हम ग्रुपिंग करेंगे तो एटलीस्ट वन मीन टर्म ऐसा होगा जो एक ही बार ग्रुप में पार्टिसिपेट क्या रहेगा। देखो, देखो ये जो क्वाड बना है, देखो क्वाड बना है, इसमें देखो ये और ये चार, एक दो तीन चार, यही चारों मिलके बना है क्वाड, लेकिन ये और ये दो बार पार्टिसिपेट किया है, इस क्वाड में भी पार्टिसिपेट किया, इस पेयर में भी पार्टिसिपेट किया, कोई दिक्कत नहीं है, करे, उसका मन है वो करे, लेकिन एटलीस्ट वन मीन टर्म ऐसा जरूर होना चाहिए जो एक ही बार करे। बिल्कुल सही है। देखो क्वाड में ये और ये एक ही बार पार्टिसिपेट किया है, ओनली क्वाड में ही पार्टिसिपेट किया है, मतलब ये तो वैलिड है भाई, ये तो वैलिड है, कोई दिक्कत नहीं है इसके साथ। अब देखते हैं इस पेयर के साथ, इस पेयर को देखो, ये जब पेयर बना है तो ये तो क्वाड में भी पार्टिसिपेट किया है, लेकिन ये वाला जो है एक ही बार पार्टिसिपेट किया है केवल पेयर में, तो ये भी वैलिड हो गया, ये पेयर भी वैलिड हो गया, पेयर वन नाम देते हैं, ये भी वैलिड है। इसको देखो, इसमें देखो ये वाला तो क्वाड में भी पार्टिसिपेट किया है, पेयर में भी पार्टिसिपेट किया है, लेकिन ये वाला जो है एक ही बार पार्टिसिपेट किया है, मतलब ये भी क्या है, पेयर टू भी है, क्या है, वैलिड पेयर है। बस यही तीनों बना, तीनों का नामांकन कर दो। इस क्वाड का क्या नाम होगा, क्वाड का क्या नाम होगा, देखो क्वाड का नाम यही क्वाड बना है, तो यहां देखो यहां से बी सी बार और यहां से क्या है बी सी बार, तो देखो बी बार से बी हो रहा है तो ये तो वन दे देगा, कांस्टेंट क्या रहा है यहाँ सी बार और यहाँ पे क्या सी बार, तो क्या हो जाएगा इसका क्वाड का नाम क्या हो जाएगा, सी बार हो जाएगा। यहां पे किसी को कि, कि, कोई दिक्कत? अब देखो यहां पे ये है पेयर, पेयर का नेमिंग कैसे करेंगे, यहां से क्या है देखो ए और इस दोनों में देखो यही तो है ना, यहां देखो B bar B bar same है, C bar C bar, C bar और सी, ये वन दे देगा तो कितना हो जाएगा ए और बी बार, तो इसका नेमिंग क्या हो जाएगा ए और बी बार। इस नेम नेमिंग में तो किसी को दिक्कत नहीं है ना, कैसे लिख रहे हैं। देखो ए वाले में है रो में और कॉलम में देखो, अब ये इस यही कॉलम है ना, तो देखो बी बार बी बार ये जो सेम रहता है उसे फोकस करते हैं, बाकी सी बार और सी ये तो मिलके वन ही दे देगा ना, जो चेंजेस होता है उस पर फोकस नहीं करते। देखो B bar B bar same है उस पर फोकस करेंगे। अब सी बार से सी हो रहा है तो ये दोनों जब प्लस करेंगे तो सी बार और सी कितना देता है पता है आपको, वन ही हो जाता है, तो उस पर फोकस नहीं करना है। सिमिलर का काम यहाँ पे करना है। ये कितना होगा देखो ए बार इसी रो में है और इस दोनों में सेम क्या है, देखो बी सी और बी सी बार में सी से सी बार हो रहा है लेकिन बी सेम है, तो कितना हो जाएगा ए बार बी। अब सबको लिख दो, F A B C equal to कितना हो जाएगा A B bar plus A bar B plus C. This is your answer. समझ में आया कि नहीं ये बताओ, समझ में आया कि नहीं, या किसी को एक परसेंट भी डाउट है तो बता दो, क्योंकि एक ही क्वेश्चन से समझना है तुम्हें, बाकी तुम कितना समझे हो जब तुम क्वेश्चन को मैं अप्लाई करोगे तभी जाके ये चीज पता चलेगा। और हो सकता है अभी आपको आसान लग रहा होगा क्योंकि अभी मैं चीजें बता रहा हूँ और इसमें कोई रॉकेट साइंस है नहीं जो तुमको समझ में नहीं आएगा, लेकिन खुद से जब करोगे तब कितना मिस्टेक होती है, तब क्या चीज आप स्किप करते हो, ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो अभी मैं क्वेश्चन एक और देने वाला हूं और आपको खुद से करने के लिए बोलूंगा। अगर आप कर ले गए मतलब आप सीख गए चीजों को। प्लीज रिपीट सर, बिल्कुल रिपीट करूंगा, देख लेना। देखो इसमें स्टेप है, अब इस स्टेप को मैं लिखाऊंगा नहीं लैंग्वेज के फॉर्म में, मैं जितना बोल रहा हूं ये सारे स्टेप है, उसको लिखाने की कोई जरूरत नहीं, उसको समझना है आपको कैसे। ये देखो क्वेश्चन में ये गिवन है F A B C equal to sigma M zero two three four five six, sigma M मतलब एस ओ पी फॉर्म में गिवन है। ओके, अब तीन वेरिएबल है तो तीन वेरिएबल से कितना सेल का के मैप बनेगा, नंबर ऑफ सेल एट होगा, इतना तक क्लियर किसी को। अब देखो एट सेल का के मैप ड्रॉ कर लिए, ठीक। अगर M S B L S B mention नहीं है कोई दिक्कत नहीं, ए बी सी कहीं पे भी मान सकते हैं, फ्री फ्रीडम है तुम्हारे पास। हम इधर ए मान लिए, इधर बी सी मान लिए। याद रखना यहाँ पे जो मानते हैं उसी के हिसाब से यहाँ लिखते हैं चीजें, यहाँ पे जो लिखते हैं उसी के हिसाब से इस साइड लिखते हैं चीजें। ऐसा नहीं है जो कुछ भी लिख देंगे, जो लिखा रहेगा यहाँ उसी को फॉलो करते करते जाना है। अब देखो यहाँ पे ए लिखे तो इसका नाम ए बार हो गया, इसका नाम ए कर दिए। ओके, ये पूरे रो का नाम ए बार है, ये पूरे एक रो का नाम ए है। अब देखो बी सी, तो B bar C bar, B bar C, B C और बी सी बार। ये कैसे लिखता है, zero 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 one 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 और वन जीरो, ग्रे कोड को फॉलो करता है, इसलिए इस प्रोसीजर में ये आगे बढ़ता है। ओके, यहां तक क्लियर। अब देखो क्या करना है, अब अगर इसमें जीरो वन टू थ्री के फॉर्म में है तो हम इस ग्रुपिंग का जो नाम है वो कर देंगे। देखो ये जीरो होता है, ये वन होता है, ये टू और थ्री, ये फिक्स ही होता है, ये फिक्स होता है, ये चेंज नहीं होगा कभी भी।
फोर फाइव सिक्स सेवन कर दिया आराम से। अब कहाँ कहाँ मीन टर्म प्रेजेंट है, ये देखो जीरो पे, टू पे, थ्री पे, फोर पे, फाइव पे, सिक्स पे, देखो जीरो पे, टू पे, थ्री पे, फोर पे, फाइव पे, सिक्स पे, ओके कर दिए इतना, सबको अपना अपना जगह पे डाल दिए। अब करना है क्या, अब करना है यहाँ पे ग्रुप फॉर्म करना, और ग्रुप फॉर्म करते वक्त हमेशा याद रखना है जो मैक्सिमम नंबर ऑफ एलिमेंट को इंगेज करके मुझे ग्रुप फॉर्म करना है, हमेशा टारगेट रहेगा मेरा। तो अब देखो यहाँ पे तो तुरंत दिख जाएगा लोग को, ये इसके साथ पेयर बना लेगा सर, ये इसके साथ पेयर बना लेगा, ये इसके साथ पेयर बना लेगा सर, ये इसके साथ पेयर बना, बिल्कुल सही बोल रहे हो, बिल्कुल सही बोल रहे हो, लेकिन इससे पहले जो स्टेटमेंट हम क्या बोल रहे हैं, मैक्सिमम नंबर ऑफ एलिमेंट को एंगेज करना है। तो देखो जो ही यहाँ पे दिखे, जो ही किसी कॉर्नर पे दिख जाए एलिमेंट, तुम जस्ट इसके अपोजिट वाले कॉर्नर पे देखना। क्यों? क्योंकि कॉर्नर और कॉर्नर मिलके जो क्या बनाता है, ग्रुप बनाता है, तो ये इसके साथ भी ग्रुप बना सकता है, लेकिन सर इसके नीचे भी है एक एलिमेंट, तो फिर इसके जस्ट कॉर्नर के अपोजिट भी देखेंगे, यहाँ पे ही प्रेजेंट है, तो ये दोनों का और ये दोनों मिलकर क्या क्वाड तो बना ही सकता है, तो ये और ये दोनों मिलकर क्या बना लिया, क्वाड बना लिया। अब बचा क्या, एक इधर बचा एक इधर बचा, तो ये इसके साथ बना लेगा पेयर और ये इसके साथ बना लेगा पेयर, तो दो पेयर बन गया। ओके, अब देखो क्वाड का naming, quad pair one pair two. अब चेक करेंगे जो वैलिड है कि नहीं, जो हम बनाए हैं ग्रुप, ये ग्रुप वैलिड है कि नहीं। अब वो कैसे चेक करते हैं, तो जितने भी ग्रुप बनाए उसमें एटलीस्ट वन मीन टर्म ऐसा होगा जो एक ही बार इनसर्किल किया गया होगा। ओके, देखो इस क्वाड में देखो, इस क्वाड में देखो, क्वाड में कितना, चार एलिमेंट प्रेजेंट होगा, कौन सा, एक दो तीन चार, यही चारों प्रेजेंट है। इसमें देखो ये तो है इस पेयर में ही पार्टिसिपेट किया है, ये वाला इस पेयर में पार्टिसिपेट किया है, लेकिन ये और ये दो ऐसा एलिमेंट है जो एक ही बार इनसर्किल हुआ है। लेकिन मुझे क्या चाहिए, एटलीस्ट वन मीन टर्म ऐसा होना चाहिए जो एक ही बार इनसर्किल किया गया, मतलब एक ही बार पार्टिसिपेट किया गया। देखो यहाँ तो दो है, तो ये क्या हो गया, ये तो वैलिड हो गया, इसलिए यहाँ पे सही टिक लगा दिया है। ओके, सिमिलर काम यहाँ पे करना है, इसमें भी चेक करेंगे तो देखो ये ऐसा है जो एक ही बार पार्टिसिपेट किया है इस केवल इस पेयर में, तो ये भी वैलिड हो गया। सिमिलर का यहाँ पे तो एक बार वैलिड है, बाकी नेमिंग कर देंगे, नेमिंग करता आसान होता है। ये देखो इसमें जो जो चेंज नहीं होता है, देखो B C bar, B bar C bar और बी सी बार में बी, बी, बी बार से बी हो रहा है लेकिन सी बार से सेम है, तो इसका नेमिंग क्या हो जाएगा, सी बार। और याद रखना है तुम्हें, जैसे थ्री वेरिएबल है, कितना है देखो थ्री वेरिएबल है, तो थ्री वेरिएबल में अगर क्वाड बन रहा है तो उसमें से दो वेरिएबल ऑलरेडी रिड्यूस हो जाएगा। देखो यहाँ पे एक वेरिएबल है कि नहीं, तीन वेरिएबल है, तो अगर क्वाड बन रहा है तो दो वेरिएबल रिड्यूस हो जाएगा, देखो सी बार ही दिखेगा। अब यहीं पे अगर देखो तीन वेरिएबल अगर पेयर बनेगा तो एक वेरिएबल रिड्यूस हो जाएगा। देखो दो वेरिएबल होगा पेयर के नाम में, दो वेरिएबल है, दो वेरिएबल है। ये सब चीज तुम्हें मतलब प्रेजेंस ऑफ माइंड अगर चेक करोगे तो ऑप्शन से तुम्हें बहुत सारा चीज आइडिया लग जाएगा। अगर क्वाड बनेगा तो दो वेरिएबल रिड्यूस हो जाएगा, अगर पेयर बन रहा है तो एक वेरिएबल रिड्यूस होगा। देखो पेयर बन रहा है एक वेरिएबल रिड्यूस होगा, तीन वेरिएबल में दो ही वेरिएबल दिखेगा। बाकी इसका नेमिंग कर देंगे, एसओपी फॉर्म में है तो एसओपी फॉर्म में लिख देंगे। अगर यही चीज पीओएस फॉर्म में होता तो सारी चीजें पीओएस फॉर्म में करते। और अभी मैं क्वेश्चन देने वाला हूं आप लोगों के लिए पीओएस फॉर्म में, लिखना एग्जाम्पल नंबर नेक्स्ट।
ये क्लियर हुआ कि नहीं ये पहले बता दो, अब क्लियर है कि नहीं ये बता दो। अब किसी को डाउट है वन परसेंट भी बता दो जल्दी, क्योंकि अभी क्वेश्चन देने वाला हूं तुम्हें पीओएस फॉर्म में, जो तुम्हें खुद करना है और तुम क्या सीखे इस चीज को चेक करने के लिए। यहां तक क्लियर है सबको? अब कर लोगे ना, अभी तो कर लोगे ना क्वेश्चन? चलो यही क्वेश्चन है, F A B C equal to pi zero one two one two four five. जल्दी से कर दो ये क्वेश्चन, ये एग्जाम्पल नंबर टू है, जल्दी से करो। चलो जल्दी से ये क्वेश्चन चाहिए, ये पीओएस फॉर्म है क्योंकि पाई लगा हुआ है, देख लेना, अलर्ट हो जाना, ऐसे नहीं जल्दबाजी में बस भावनाओं में बह जाना, क्योंकि सर एसओपी फॉर्म में कर दिए, हम भी एसओपी फॉर्म में कर देंगे। ये पीओएस फॉर्म में है तो सारी चीज़ें पीओएस फॉर्म में चलेगी, नहीं तो एक और ऑप्शन है आपके पास जो मैं अभी बताऊंगा। पहले तुम इसे सॉल्व तो करो, पहले तुम इसे सॉल्व तो करो। तुम लोगों के साथ यही प्रॉब्लम है, जब क्लास नहीं लगा रहता है तो तुम लोग बहुत चिल्लाओगे, सर DIGITAL ELECTRONICS का क्लास लगा दीजिए, सर पावर सिस्टम का क्लास लगा दीजिए, सर बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स का क्लास लगा दीजिए। लेकिन जब क्लास लगेगा, यहाँ पे फैकल्टी आएगा कि पता है यहाँ पे तो फ्री में कंटेंट देना है, तो तब तुम लोग क्लास नहीं करोगे और फिर जो शुरुआत में एक दो दिन आओगे फिर आओगे ही नहीं, और यहाँ पे बोलोगे फिर कोई और फैकल्टी कोई और सब्जेक्ट लेके आया, सर ये भी क्लास लगा दीजिए ना, सर ये भी क्लास लगा दीजिए। यही सबसे बड़ी तुम लोगों की, पता नहीं अब क्या बोलूँ मैं इस, मतलब पता ही नहीं चलता है जो क्या करे फैकल्टी, क्या करे मतलब चैनल वाले। और शेयर तो करते नहीं हो तुम लोग, चाहे अच्छा लगे चाहे बुरा लगे, शेयर तो करना नहीं है, बोलना तो है नहीं दोस्तों को जो पढ़ लो यार, यहाँ पे पढ़ाया जा रहा है। अब यही चीज़ मैं पेड में दूंगा ना, और दूंगा, ये भी चीज़ देना ही पड़ेगा पेड में, क्योंकि बेसिक्स है, इसके अलावा भी चीज़ें दूंगा, लेकिन इतना तो देना ही पड़ेगा मुझे। और पेड में बिल्कुल पड़ेगा स्टूडेंट, क्योंकि वो पेड क्या रहता है उसको तो मजबूरी हो जाती है, फिर जो नहीं जाएंगे तो सर फिर यहाँ से बोलेंगे जो क्यों नहीं पढ़ रहे हो, कोर्स किस लिए लिए हो। लेकिन आप लोगों के पास तो ऐसा है नहीं, तो आप लोग एक दिन आओगे, तीन दिन नहीं आओगे, दो दिन आओगे, पाँच दिन नहीं आओगे, ऐसा वाला सीन है यहाँ पे।
और ये एटीट्यूड जो है ना स्टूडेंट को कभी सक्सेस के मुकाम पे तो ले ही नहीं जाता, चाहे कैसा भी स्टूडेंट हो, कितना भी ब्रिलियंट हो, और कंसिस्टेंसी नहीं है ना आपके पास और डेडिकेशन नहीं है तो फिर मुश्किल है कोई भी चीज़ हासिल करना। तो कोई भी चीज़ का स्टार्ट करना आसान है, लेकिन उसका एंड तक पहुंचना, अंजाम देना उसका रियली में बहुत ही टफ काम है। कोई सा भी वर्क हो, कोई सा भी वर्क हो, मैं ये बोल रहा हूँ। जी दिवेश नाथ का आ गया zero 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 one, इस फॉर्म में नहीं देना है, इस फॉर्म में चाहिए आंसर मुझे, इस फॉर्म में आंसर चाहिए। देखो किस फॉर्म में आंसर लेकर आया हूँ मैं, इस फॉर्म में आंसर चाहिए मुझे। पीओ, ये एसओपी फॉर्म में है, ये पीओएस है तो पीओएस फॉर्म में आएगा, लेकिन इस फॉर्म में आंसर चाहिए मुझे। देखो मैं थोड़ा हिंट देता हूँ, हो सकता है आप लोग कंफर्टेबल नहीं होगा पीओएस फॉर्म में, और कोई भी स्टूडेंट नहीं होता है कंफर्टेबल, क्योंकि जनरली चीज़ों को आप एसओपी फॉर्म में डील करते हो और ये दिख रहा है क्या पीओएस फॉर्म, तो आपको देख के ही दिमाग घूम गया होगा। देखो यहाँ पे तीन वेरिएबल है, एट बॉक्स का केमा बनेगा, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल नहीं सर। तो दिक्कत कहाँ हो रहा है? दिक्कत हो रहा है नेमिंग करने में, और नेमिंग करने में और पेयरिंग करने में। इसको ए मानते हैं, इसको यहाँ पे देखो, अब यहाँ पे बी सी नहीं लिखेंगे, बी प्लस सी लिखेंगे। क्यों सर? क्योंकि ये पीओएस फॉर्म में चल रहा है, पीओएस फॉर्म में, प्रोडक्ट ऑफ सम के फॉर्म में चल रहा है। तो पहले क्या लिखते थे, पहले सम में एसओपी में क्या लिखते थे, बी सी, लेकिन यहाँ पे बी प्लस सी लिखेंगे और इसी फॉर्म में चीजें चलेगा। कैसे ये देखो, अब इसका नेमिंग करो, इसका नेमिंग करो तो ये क्या हो जाएगा, पहले क्या होता था एसओपी फॉर्म में ए बार और यहाँ ए, लेकिन यहाँ अपोजिट होगा ए और यहाँ पे क्या हो जाएगा ए बार, क्योंकि पीओएस फॉर्म में हम जीरो को केयर करते हैं, वन को नहीं केयर करते हैं, इसलिए चीजें क्या हो जाएगा जस्ट अपोजिट हो जाएगा। जहां कंप्लीमेंट नहीं था उसमें एसओपी फॉर्म में वहां पे कंप्लीमेंट आ जाएगा, और जहां पे कंप्लीमेंट था वहां पे, सॉरी जहां पे नहीं कंप्लीमेंट था वहां पे कंप्लीमेंट, और जहां पे कंप्लीमेंट था वहां पे अनकम्प्लीमेंटेड। तो देखो यहाँ पे कंप्लीमेंट था पहले एसओपी फॉर्म में, देख लेना अभी जस्ट कियो, और यहाँ पे कंप्लीमेंट नहीं था तो यहाँ पे आ गया नॉन कंप्लीमेंट और यहाँ पे आ गया कंप्लीमेंट। अब यहाँ पे कैसे नाम लिखेगा ये इंपॉर्टेंट है। तो पहले वाले जो नाम था, पहले वाले में देखो मैं बता दे रहा हूँ तुम्हें, यहाँ पे जो लिखे होगे नाम चार बॉक्स में, पहले था बी बार सी बार, फिर था B, B bar C, B C और बी सी बार, यही था पहले नाम। अगर इसको बी सी माने तो, इसको अगर बी सी मान ले तो यही था। लेकिन अब यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे जो नेमिंग करेंगे वो क्या होगा जल्दी बताओ। यहाँ पे जो नेमिंग करेंगे तो क्या बोले, यहाँ पे सब कुछ हो जाएगा बी, एक तो क्या बोलते हैं यहाँ प्रोडक्ट के फॉर्म में था, यहाँ समेशन फॉर्म में होगा, और जहां कंप्लीमेंट था वहां क्या नॉन कंप्लीमेंट हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा देखो बी प्लस सी, अगर नहीं बिलीव होता है तो तुम इस पे कंप्लीमेंट लगा के देख लो, बी बार सी बार, ये है ना, इसके ऊपर कंप्लीमेंट लगाओ क्या हो जाएगा B double complement plus C double complement, जिसे डी मॉर्गन बोलते हो, तो कितना हो जाएगा ये बी प्लस सी। देखो बेसिक्स हमेशा काम आएगा, यही तो है, इसका कंप्लीमेंट ही तो लिख रहे हैं ना, तो देखो बी प्लस सी, लेकिन हम ये करके थोड़े ना देखेंगे, इसको डायरेक्ट याद रखेंगे हम। देखो ये बी प्लस सी हो गया, इसके बाद कितना होगा बी प्लस सी बार। अगला बताओ तुम जल्दी से, अगला दो जल्दी से बताओ, ये और ये जल्दी से बताओ, कितना समझ में आया, ये और ये जल्दी से बताओ। ये देखो बी प्लस सी, ये बी प्लस सी बार, ये कितना होगा और ये कितना होगा, जल्दी से बताओ। और याद रखना, देख लेना इसमें देखो बी सी है और ये बी सी बार है, जल्दबाजी में मत उल्टा कर देना, ग्रे कोड को रूल पर का रूल में मत ब्रेक कर देना। जल्दी से बताओ ये कितना होगा और ये कितना होगा। और इसमें पीओएस में यही नेमिंग करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है, ये कर लिए तो ग्रुप फॉर्म करना बहुत आसान है, बाकी नाम नेमिंग करना बहुत आसान है। जल्दी बताओ ये और ये कितना होगा जल्दी से। तो देखो यहाँ पे, यहाँ पे तो बी सी लिखा गया है और तो यहाँ पे कितना हो जाएगा B bar plus C bar, और यहाँ पे क्या है बी प्लस सी बार है, तो क्या हो जाएगा बी बार प्लस सी। अब नेमिंग कर दो बस, कहाँ कहाँ है zero one two three four five six seven, ये नेमिंग कांस्टेंट ही होता है, इसमें कोई चेंज नहीं है, चाहे एसओपी फॉर्म में जाओ चाहे पीओएस फॉर्म में जाओ। अब देखो कहाँ zero one two four five, zero one two four और फाइव, यहाँ पे वन नहीं लिखना है, जल्दबाजी में आके वन मत लिख देना, ये पीओएस फॉर्म में चल रहा है, पीओएस फॉर्म में जीरो लिखा जाता है, वन नहीं लिखा जाता है, ये बात सब याद रखना तुम, जल्दबाजी में आके वन वन मत लिख देना, जीरो लिखा जाता है यहाँ पे। अब देखो यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे जो बनेगा वो कैसे बनेगा ग्रुपिंग, क्या टारगेट होता है मैक्सिमम नंबर ऑफ एलिमेंट को इंगेज करके ग्रुप फॉर्म करना। देखो पहला बना क्या ये क्वाड बना सर, और यहां है तो जस्ट क्या बोले थे इसके जस्ट अपोजिट में देखो, जस्ट अपोजिट में देखो है कि नहीं, क्या बन गया। अब चेक करेंगे इसका वैलिडिटी कब तक है। देखो ये वाला जो क्वाड है उसमें तो तीन ऐसा एलिमेंट है जो एक ही, एक ही बार पार्टिसिपेट किया, तो ये तो वैलिड है। ये वाला देखो इसमें ये जो पेयर बना है इसमें ये एक ही बार पार्टिसिपेट किया, ये दो बार पार्टिसिपेट किया, क्वाड में भी पेयर में भी, लेकिन ये एक एलिमेंट ऐसा है जो एक ही बार पार्टिसिपेट किया, ये भी हो गया वैलिड। अब इसका नेमिंग करो, तो इसका नेमिंग करोगे तो क्या होगा, इस क्वाड का नेम क्या हो जाएगा, तो देखो स्क्वायर का नाम देखो बी प्लस सी और बी प्लस सी बार क्या है, B plus C plus B plus C bar, कौन सा चेंज हो रहा है यहाँ पे, देखो सी से सी बार चेंज हो रहा है, कांस्टेंट क्या है, कांस्टेंट क्या है यहाँ पे बी, तो क्या नेम हो जाएगा इसका, बी नेम हो।